नमस्कार फ्रेंड्स, शुक्र का ये गोचर बहुत विशेष होने वाला है। विशेष शब्द का इस्तेमाल मैं इसलिए कर रहा हूँ और ये बारह राशि वालों के लिए उत्तम परिस्थितियाँ लेकर के आएगा, क्योंकि शुक्र महाराज का जब भी गोचर मेष राशि में हो, Singh Rashi में हो या धनु राशि में हो, सबसे उत्तम परिस्थितियाँ लेकर के आता है। कारण बनता है इस राशियों में जैसे शुक्र महाराज जाते हैं ये अपने नक्षत्रों को भोगते हैं। मेष राशि में भरणी नक्षत्र जो शुक्र का नक्षत्र है, Singh Rashi में पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र, और जब धनु राशि में जाते हैं तो शुक्र के नक्षत्र में जो है वो पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र को भोगते हैं। तो तीनों ही परिस्थितियों में शुक्र महाराज इन राशियों में उत्तम परिणाम देंगे। और Singh Rashi में जो गोचर हो रहा है 31 जुलाई से ये परिस्थिति बनने वाली है और 24 अगस्त तक छोटा गोचर है शुक्र महाराज का यहाँ पर, परंतु ये इतना पावरफुल नक्षत्रों का गोचर हो रहा है इस समय शुक्र कि ये सभी राशि वालों को उत्तम शुभ परिणाम देंगे। और उसमें भी जो विशेष डेट्स हैं, जो मेन डेट्स हैं, जिसमें भरणी, जिसमें ये पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र में इनका गोचर होना है, वो है 11 अगस्त से लेकर के 20 अगस्त। तो इन डेट्स पे आप शुक्र से संबंधित जो भी काम करना चाहते हैं, सभी राशि वालों को बताऊंगा क्या-क्या काम कर सकते हैं, किस चीज़ को लेकर के उनका फायदा होगा। वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले मेष राशि पर आते हैं। आपके पंचम भाव में शुक्र का गोचर हो रहा है। सप्तम भाव के स्वामी, द्वितीय स्थान के स्वामी शुक्र पंचम भाव में आमोद प्रमोद एंटरटेनमेंट के स्थान पर गोचर कर रहे हैं। तो इस महीने जो प्रबल चांसेस हैं वो है प्रेम विवाह के। तीन बड़ी बातें यहाँ पर मेष राशि वालों के साथ इस महीने होने वाली। सबसे पहले तो प्रेम विवाह, लव रोमांस के लिए ये सबसे उत्तम परिस्थिति। साल का ये वो समय है जब आप अपना प्रेम किसी के प्रति जाहिर करना चाहें, उसको एक्सप्लेन करना चाहें, एक्सप्रेस करना चाहें, उसको यहाँ कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको लव पार्टनर मिलने की पूर्ण संभावना बन रही है। तो एक तो ये रहेगा। दूसरा, यहाँ पर इस महीने पैसों के बहुत बड़ी आपको जो है वो लाभ कहीं से दिखाई दे रहा है, क्योंकि शुक्र भोग सुख का कारक होता है, धन लक्ष्मी वैभव देता है। तो इस प्रकार से जुड़े हुए जितने भी कार्य हो सकते हैं जहां से आपको पैसा आ जाए, ग्लैमर वर्ल्ड से जुड़े हुए हों, क्योंकि दूसरे स्थान का स्वामी भी है, तो यहाँ पर जो वाणी के दम पर पैसा कमाते हैं, जैसे एडवोकेट्स हो गए, कथावाचक है, मोटिवेशनल स्पीकर है, एस्ट्रोलॉजर्स है, उनके लिए तो ये दिन जो है बहुत बारे न्यारे आपके जीवन में लेकर के आएंगे। पैसों से संबंधित कोई परेशानी दिक्कत नहीं होने वाली है। कुटुंब परिवार का पूर्ण रूप से साथ मिलेगा। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छी परिस्थिति है, पढ़ाई में फोकस बढ़ेगा, मार्क्स ज़्यादा आ जाए, ये परिस्थिति यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है। माता से संबंधित कोई शिकायत परेशानी चल रही हो, आपके पेट उदर से संबंधित कोई रोग चल रहे होंगे, मेष राशि वालों का सब कुछ ठीक हो जाएगा। शेयर मार्केट लॉटरी से भी पैसा कमाने के लिए मेष राशि वालों के लिए 11 अगस्त से 20 अगस्त का समय बहुत उत्तम है। आप पूर्ण रूप से इसका फायदा लीजिए। और लाभ की परिस्थिति आपको बड़े भाई बहनों से, अपने से जो अग्रज हैं, आपके दोस्त हैं, जो आपसे सीनियर है, जो आपके कॉन्टैक्ट्स में लोग इस महीने आएंगे, इस समय में जो आएंगे, वो आपको लाभ दे करके जाएंगे। शुक्र की ये परिस्थिति आपको दर्शा रही है।
अगली राशि की ओर बढ़ते हैं, वृषभ राशि की ओर। वृषभ राशि वालों के लिए जो ये परिस्थिति यहाँ बनने वाली है वो सुख भोगों को लेकर के है। चतुर्थ स्थान में शुक्र महाराज का जाने का मतलब होता है घर में कहीं रेनोवेशन होती है, घर बहुत अच्छा मिल जाता है, बंगला, फ्लैट, गाड़ी, वाहन, भूमि, ये सभी चीज़ें जो हो सकती हैं। सुख जिसको कहा जाता है, चतुर्थ स्थान हमारे सुख स्थान कहा जाता है। सुख का मतलब होता है हैप्पीनेस, पीस ऑफ माइंड, मानसिक शांति। तो मानसिक शांति के लिए दो आधार बिंदु रहते हैं, एक तो पैसे का आ जाना, दूसरा व्यर्थ की चिंताओं का नाश हो जाना। छठे स्थान का स्वामी होकर के चतुर्थ स्थान में आया है, तो यहाँ पर आपकी जो दिक्कतें, परेशानियाँ जो पैसों को लेकर के है, रोग को लेकर के है, शत्रुओं को लेकर के है, वो इस महीने ख़त्म हो जाएगी। शत्रु कोई भी समय आपको परेशान कर रहा होगा वो मित्र की परिस्थिति में बन जाएगा। मित्रों का इस महीने वृषभ राशि वालों को साथ मिलने वाला है, रिलेटिव्स का, रिश्तेदारों का पूर्ण रूप से साथ मिलेगा। आपका व्यक्तित्व, आपका जो ऑरा है वो बहुत ज़्यादा चमकने वाला है। अपनी पर्सनैलिटी के दम पर वृषभ राशि वाले विशेष लाभ इस समय कमाते हुए नजर आएंगे। ये जो दिन है आपके लिए बहुत उत्तम बने हुए हैं। कोई बड़ा काम इस, इस दिनों में आपका होने वाला है, जिसमें रोजगार को लेकर के, नौकरी को लेकर के जो परिस्थिति है बहुत उत्तम बनी हुई है। चतुर्थ स्थान में है तो एग्रीकल्चर के क्षेत्र से जो लोग जुड़े होंगे उनको भी बहुत उत्तम लाभ की परिस्थितियां बन रही है। अगली राशि की ओर बढ़ते हैं, मिथुन राशि की ओर। मिथुन राशि वालों के लिए जो शुक्र की परिस्थिति है ये पराक्रम भाव में है, और पराक्रम भाव में जाने का मतलब होता है मिथुन राशि के लिए शुक्र योगप्रद होते हैं, क्योंकि पंचम भाव के और बारहवें भाव के कारक है। तो ये समय मिथुन राशि वालों के लिए यात्राओं का है। आपके भाई बहनों को से आपका कोई संबंध खराब है तो इस समय सुधर सकता है। प्रेम प्यार आपके पड़ोस में, आपके नेबर में कहीं हो सकता है, आपके साथ इस प्रकार का कोई संबंध बन जाए। भाई बहनों से की तरफ से कोई बहुत बड़ी खुशखबरी यहाँ मिथुन राशि वालों को प्राप्त होती हुई नजर आ रही है। मिथुन राशि वाले इस समय यात्राओं पर जो है वो विदेशों की यात्राओं पर जा रहे हैं। दूर देश की यात्राओं पर जाने का ये बहुत अच्छा समय बन रहा है। अपने लव पार्टनर से, अपने संतान से इस समय लाभ कमाना, क्योंकि उससे वो ग्यारहवां स्थान पीछे चला गया है, तो लाभ कमाने के लिए मिथुन राशि वालों का ये समय चल रहा है। आपको बच्चों की तरफ से कोई खुशखबरी यहाँ पे प्राप्त होती हुई नजर आएगी। संतान की नौकरी लग जाए, संतान का कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में सफलताएं प्राप्त हो जाए, मिथुन राशि वालों के लिए ऐसा दिखाई दे रहा है। और आपका भी कोई विदेश से संबंधित कोई काम होगा, कोई टेंडर, सरकारी नौकरी को लेकर के या किसी और बड़ी बात को लेकर के, कागजों को लेकर के जिसमें सरकार के साथ कोई ना कोई लाइजनिंग करनी पड़ती है, मिथुन राशि वालों के लिए ये परिस्थिति शुभ लाभ की यहाँ बनी हुई है। अगली राशि की ओर बढ़ते हैं, कर्क राशि की ओर। कर्क राशि के लिए दूसरे स्थान में धन स्थान में है, तो कोई सरकार के पास आपका पैसा कर्क राशि वालों का फंसा होगा, कोई डॉक्यूमेंट्स की वजह से कोई पैसा आपको नहीं रिलीज़ कर पा रहा है, कोई लाभार्थी हैं आप, किसी पॉलिसीज़ को लेकर के कोई लाभ गेन करना है आपने, बैंक में आपका कोई पैसों से संबंधित दिक्कतें परेशानी चल रही है तो Singh Rashi में गया हुआ शुक्र आपको यहाँ से पैसे दिलाता हुआ नजर आएगा। जमीन का कोई पैसा आपका फंसा हुआ है, जमीन के कोई पैसा आपको नहीं रिलीज हो रहा है, कहीं किसी को आपने बयाना दे दिया है तो वो पैसा वापस आपको करने के लिए स्वयं आ जाएगा। बड़े भाई बहनों से आपको भी लाभ की परिस्थितियां बन रही है। जो आपसे सीनियर दोस्त हैं, जो आपके कॉन्टैक्ट्स में लोग आएंगे, वो भी इस समय कर्क राशि वालों को विशेष तौर पर लाभ दे करके जाएंगे। माता के तरफ से धन प्राप्ति के अवसर बन रहे हैं, वो कोई गिफ्ट आपको मदर की तरफ से होने वाला है। उसके अलावा कोई ज़मीन आप यहाँ पे खरीदते हुए नजर आएंगे, ज़मीन की तरफ से आपको गेन प्रॉफिट होता हुआ नजर आएगा। और जो लोग एजुकेशन के क्षेत्र से जुड़े हैं, जो पढ़ाई लिखाई कराते हैं, टीचर्स हैं, प्रोफेसर्स हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स जिनका जो चलाते हैं कर्क राशि वाले, ये समय उनके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉफिट और गेन प्राप्त करने का है। आपको कोई घर में, कुटुंब में कोई नया मेंबर यहाँ पर ऐड होता हुआ नजर आएगा, मतलब संतान जो है वो प्राप्ति का समय यहाँ दिखाई दे रहा है आपके कुटुंब में। तो कर्क राशि वालों के लिए शुक्र का ये गोचर बहुत अच्छा रहने वाला है, जिसमें मैं विशेष तौर पर धन की परिस्थिति की बात करूं तो आपके लिए बहुत उत्तम है। उसके बाद Singh Rashi वालों की बात करें, अगली राशि जो है, तो आपकी लगन पर ही शुक्र का गोचर है। शुक्र का प्रभाव जब भी लगन पर होता है और आपकी जन्म कुंडली में दशम केंद्र स्थान के स्वामी भी हैं और केंद्र स्थान का स्वामी आपके लगन में बैठ, राशि के ऊपर बैठ गया, मतलब आपके सिर पर बैठ गया, आपके व्यक्तित्व पर बैठ गया। तो प्रेम, प्यार, रोमांस, लव, इस प्रकार की जितनी भी परिस्थितियां हो सकती है, प्रेम रस, श्रृंगार रस से लेकर के जो चीज़ें हो सकती हैं वो Singh Rashi वालों के लिए वर्तमान में दिखाई दे रही हैं। आपको जो है आपके कार्य क्षेत्र में एक बॉस की या अथॉरिटी या एक तरह से रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली कोई पोजीशन इस महीने प्राप्त हो, ऐसा दिखाई दे रहा है। जॉब में परिवर्तन करना चाह रहे हैं, चेंजेस लाना चाहते हैं Singh Rashi वाले, तो शुक्र इन सभी कार्यों में उत्तम परिस्थितियां आपको यहाँ पर दिला रहा है। यही वो समय हो सकता है जब आप यात्राओं पे कहीं दूर चले जाएं, जिसमें कि विशेष तौर पर आपको जो मार्केटिंग के क्षेत्र से जुड़े होंगे Singh Rashi वाले, उनको लाभ यहाँ पर दिखाई दे रहा है। पैसों की कोई दिक्कतें परेशानियां हैं वो सब ठीक हो जाएंगी। दाम्पत्य सुख बहुत अच्छा आपका यहाँ पे होता हुआ नजर आएगा। पार्टनर की तरफ से Singh Rashi वाले विशेष तौर पर गेन प्राप्त करें, ये यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और आपका स्पाउस आपके ऊपर पैसा इस महीने खर्च करता हुआ नजर आ रहा है Singh Rashi वालों के लिए। कन्या राशि वालों की बात करें तो कन्या राशि वालों के लिए बारहवें भाव में है, तो विदेश जाने के लिए या विदेशों में जो लोग कन्या राशि वाले जॉब कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, तो वहाँ की जो एडमिनिस्ट्रेशन है, जो वहाँ का आपके बॉस हैं या जिनके साथ आपका अपने नौकरी को लेकर के पाला पड़ता है, उनसे आपको लाभ की परिस्थिति यहाँ पर दिखाई दे रही है। और इस समय जो विदेश जाना चाहते हैं, चाहे वो एजुकेशन के लिए जाना चाह रहे हैं, कन्या राशि वाले चाहे नौकरी के लिए जाना चाह रहे हैं, उसमें उनका यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स क्लियर हो जाएंगे। सफलता यहाँ पे आपको प्राप्त होती हुई नजर आ रही है और विदेशों से पैसा कमाने की परिस्थिति पूर्ण रूप से बन रही है। दूसरे स्थान का स्वामी बारहवें भाव में है और अपने ही नक्षत्र में जो है पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र में शुक्र महाराज गोचर कर रहे हैं। तो कन्या राशि वालों के लिए भाग्य उदय करने की परिस्थिति है। मिथुन राशि और कन्या राशि बहुत जबरदस्त शुक्र के प्रभाव आपके जीवन में यहाँ प्राप्त होते हुए नजर आएंगे, जिसमें जो आपका खर्चा है, जो आपके पैसों का व्यय है, वो एक तरह से इन्वेस्टमेंट के तरह से है। किसी पुण्य कार्य में, धार्मिक कार्य में आपका पैसा खर्च होना है और भाग्य का पूर्ण रूप से साथ मिलेगा। और उस भाग्य का साथ मिलने का मतलब एक नौकरी रोजगार में होगा, दूसरा विदेश जाने की परिस्थिति उत्तम बनेगी, तीसरा आपको पैसा इस समय जम करके प्राप्त होगा। तो ये परिस्थिति यहाँ पर बन रही है। शैया सुख, बेड कंफर्ट यहाँ पर आपको बहुत अच्छे मिलने वाले हैं और प्रेम प्यार रोमांस के लिए आपकी भी बहुत उत्तम परिस्थिति बनी हुई है। तुला राशि वालों की बात करूँ, आपकी राशि स्वामी है शुक्र महाराज और इनका जो गोचर है वो आपके लाभ स्थान में बन रहा है। और जब भी शुक्र महाराज लाभ स्थान में जाते हैं तो ये बहुत बड़ा धन का अंबार व्यक्ति के जीवन में लगा देते हैं। लक्ष्मी की साक्षात कृपा हो जाती है, अभिष्ट इच्छाओं, जो इच्छाएं डिजायर्स आपकी हैं वो पूर्ण होने वाली है। तो इस महीने जो इसमें गोचर में है आपके लिए कहीं गुप्त तरीकों से पैसा कमाना है या कोई आपको इंश्योरेंस का पैसा आपको प्राप्त हो जाए, लॉटरी का कोई पैसा यहाँ प्राप्त होता हुआ नजर आ रहा है। और साथ ही साथ आपको जो है आपकी जो लाभ की परिस्थिति यहाँ पर दिखाई दे रही है वो आपको नौकरी को लेकर के है। किसी बड़े ऑर्गेनाइजेशन में अगर आप काम करते हैं, लगन का स्वामी ग्यारहवें भाव में गया है तो लाभ देता है, स्वयं को लाभ देता है। और ये लाभ की परिस्थितियाँ आपको जो है, चाहे वो कमीशन का आप काम करते हैं, लाइजनिंग का काम करते हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ, एसोसिएट्स के साथ पिकनिक पे जाने का आपको यहाँ पर मौका मिलेगा, एंटरटेनमेंट के लिए आप बाहर जाते हुए नजर आ रहे हैं। संतान की तरफ से उत्तम आपको लाभ होगा, जो खास तौर पर आपकी जो बड़ी संतान है उसकी तरफ से कोई खुशखबरी तुला राशि वालों को प्राप्त होती हुई नजर आएगी। कला के क्षेत्र से जो लोग जुड़े हैं, चाहे वो एक्टिंग है, मॉडलिंग है, सॉफ्ट स्किल्स है, किसी भी तरह का जो स्किल अपने हाथ का आपका जो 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 स्किल ऑफ द हैंड्स होता है जिसमें हम हाथ से कोई काम करते हैं, विशेष तौर पर तुला राशि वालों को उनको लाभ होता हुआ नजर आएगा। प्रेम प्यार रोमांस के लिए आपकी भी उत्तम परिस्थितियां बनी हुई हैं। अगली राशि की ओर मुड़ते हैं, वृश्चिक राशि की ओर। तो वृश्चिक राशि वालों के लिए शुक्र इस समय नौकरी के लिए दरवाजे खोल देगा, रोजगार के लिए दरवाजे खोल देगा, व्यापार के लिए दरवाजे खोल देगा। इस प्रकार की परिस्थिति आपके जीवन में बनने वाली, जिसमें आपका पूरा फोकस इस समय जो आपकी नौकरी पर रहने वाला है, आपके प्रोफेशन कार्य व्यवसाय पर रहने वाला है। और इस फोकस की वजह से जो आपको लाभ की परिस्थितियां हैं वो आपके पार्टनर की वजह से इस समय कहीं ना कहीं फायदा होता हुआ नजर आ रहा है, या आपका स्पाउस इस समय नौकरी करता हुआ ना, उसकी नौकरी लग जाएगी। पति है तो पत, पत्नी की नौकरी लग जाए, अगर पत्नी है तो आपके पति की नौकरी, अच्छी नौकरी जिसमें पैसों की प्राप्ति हो जाए, यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है। जो व्यापार करते हैं, बिजनेस का काम करते हैं, तो बाहर से आपको ऑर्डर्स आ जाएंगे। आपको कोई किसी मशीनरी से संबंधित कोई दिक्कतें चल रही हैं, जो आपको लग रहा है मेरा काम आगे नहीं बढ़ रहा है, चीज़ें नहीं आ रही हैं फ़ौरन से, तो ये वो समय हो सकता है वृश्चिक राशि वाले जिसमें आपका सब कुछ ठीक हो जाए। ऑफिस में बहुत अच्छा माहौल रहने वाला है, प्रेम प्यार सौहार्द का, जिसमें पहले कोई टेंशन आपकी चल रही होगी वो दूर हो जाएगी और बहुत कंफर्टेबल जोन में इस समय आप वर्क प्लेस पर रहने वाले हैं। रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ साथ इंजॉयमेंट भी वहाँ पर दिखाई दे रहा है। अगली राशि की ओर मुड़ते हैं, धनु राशि की ओर। धनु राशि वालों की जो परिस्थिति है वो आपके धर्म स्थान में शुक्र का गोचर है। तो इस समय अगर आप जो फीमेल डेटी है, मतलब कि जो देवियों की जो मंदिर है उस पर जाते हुए दिखाई दे रहे हैं, अपने पति पत्नी जो है दंपति के साथ, अपने स्पाउस के साथ जो है आप किसी मंदिरों में जाते हुए नजर आ रहे हैं। जो देवी की मंदिर है वहाँ पर आपको जाने का मौका इस महीने प्राप्त हो रहा है। पिता की प्रॉपर्टी में आपको शेयर यहाँ पर प्राप्त होगा या पिता से कोई लाभ की परिस्थितियाँ वर्तमान में दिखाई दे रही हैं। उसके पश्चात गुप्त तरीकों से धन प्राप्त करने का अवसर भी यहाँ पर आपको बन रहा है। और जो सर्विस सेक्टर से जो लोग जुड़े हैं, जो नौकरी रोजगार करते हैं, उसमें उनको कोई फाइनेंशियल या पैसों का लाभ हो जाएगा, पैसों का गेन यहाँ पर होता हुआ नजर आएगा। और शत्रुओं से भी, अपने शत्रुओं से भी लाभ कमा लें, ये परिस्थिति यहाँ पर दिखाई दे रहा है। थोड़ा पिता का स्वास्थ्य खराब हो सकता है, छठे स्थान का स्वामी नवम भाव में गया, पिता के स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं थोड़ी आपको इस समय दिखाई दे सकती है, परंतु शत्रुओं से लाभ हो जाए, अपने रोगों का नाश हो जाए, ऋण का नाश हो जाए, जो भी कर्जा है आपके ऊपर उस कर्ज मुक्ति का ये धनु राशि वालों के लिए समय हो सकता है। आपको भी अगर विदेश जाना है, हायर एजुकेशन करना है, कुछ नया इस समय आप सीखते हुए नजर आ रहे हैं, कोई नया स्किल किसी भी तरह से, और विदेश जाना है पढ़ाई के लिए, इस प्रकार की परिस्थितियां धनु राशि वालों के लिए भी बनी हुई है। तो ये आपके लिए तो बहुत ज़बरदस्त है। विपरीत राजयोग की परिस्थितियां पूर्ण रूप से आपको यहाँ पर बनती हुई नजर आ रही हैं। मकर राशि वालों की बात करेंगे और मकर राशि वालों के लिए जो शुक्र का गोचर है वो अष्टम स्थान है, जो कि हमारा गुप्त स्थान होता है, गुह्य स्थान होता है, ट्रांसफॉर्मेशन का भाव होता है। परिवर्तन के स्थान में गया हुआ शुक्र आपके जीवन में परिवर्तन की लहर लेकर के आएगा। शनि अधिष्ठित जितनी भी राशियां होती हैं, मकर राशि, कुंभ राशि, शुक्र सबसे ज़्यादा योगप्रद होता है। और उस भाव, इन दोनों ही भाव जो आपके केंद्र और त्रिकोण, चतु पंचम भाव और दशम स्थान के स्वामी का अष्टम स्थान में जाने का मतलब होगा गुप्त तरीकों से या जुगाड़ तुगाड़ से इस महीने आपको पैसों की प्राप्ति होती हुई नजर आएगी। थोड़ा संतान की स्वास्थ्य के प्रति चिंताएं इस समय आपको हो सकती है, परंतु इस समय नौकरी में परिवर्तन आपको अवश्य दिखाई दे रहा है, जो कि बहुत अच्छे के लिए है।
कोई गुप्त तरीके से, सीक्रेट तरीके से आपका प्यार यहाँ पर चल बनता हुआ नजर आ रहा है, जो विशेष परिस्थिति है। और यहाँ पर आपको जो है अपने ससुराल पक्ष से या मायके से, साली से हो गया, लाभ की परिस्थितियाँ बन जाएगी, या ननद की तरफ से, ये परिस्थितियाँ जो है किसी फीमेल जो आपके रिश्तेदार हैं वहाँ से आपको प्राप्त होती हुई नजर आ रही हैं, जिसमें आपको पैसों का लाभ होगा। उनकी तरफ से कोई खुशखबरी आपको सुनने को मिल सकती है। संतान के प्रश्न मैंने कहा कि सिर्फ स्वास्थ्य की उनकी चिंता बनी है, अन्यथा अगर आप गुप्त तरीकों से, शेयर मार्केट से, लॉटरी से, स्पेकुलेशन से पैसा कमाना चाहते हैं तो मकर राशि वालों के लिए शुक्र की ये परिस्थिति बहुत ही ज़बरदस्त उत्तम बनी है, क्योंकि ये अपने नक्षत्र को यहाँ पर भोग रहे हैं, पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र। 11 अगस्त से लेकर के 20 अगस्त की जो परिस्थिति है, विपरीत राजयोग में, विपरीत परिस्थितियों में मकर राशि वाले लाभ कमाते हुए नजर आएंगे, यहाँ पर यह दिखाई दे रहा है। अगली राशि कुंभ राशि की बात करूं तो कुंभ राशि वालों के लिए तो ये विवाह की पूर्ण रूप से परिस्थिति है। विवाह नहीं हुआ है तो विवाह आपका हो जाएगा और आप अपने पार्टनर के साथ पति पत्नी जो है किसी विवाह समारोह में इस महीने जाने का आपको मौका मिल सकता है, धार्मिक अनुष्ठान कथाओं में जाने का मौका मिल सकता है, भागवत में हो गया या देवी के मंदिरों में जाने की इस प्रकार की जो है वो कंडीशन यहाँ पर दिखाई दे रही है आपके जन्म कुंडली के हिसाब से। और साथ ही साथ इस महीने आपको भी पूर्ण रूप से भाग्य का साथ मिलेगा। ये शुक्र आपके लिए भी योग कारक ग्रह होते हैं और क्योंकि आपके चतुर्थ स्थान के और नवम भाग्य स्थान के स्वामी का सप्तम स्थान में जाना आपके पार्टनर के भाग्य में उदय उन्नति होती है। विवाह के पश्चात भाग्य उदय हो जाए ये परिस्थितियां बनती है तो आपका पार्टनर आपके लिए समय भाग्यशाली नजर आ रहा है। तो पति पत्नी दोनों में बहुत अच्छे संबंध इस समय नजर आ रहे हैं। विदेश जाने के लिए उत्तम परिस्थितियां बनी हुई है। भूमि से, मकान से, वाहन से, गाड़ी से आपको इस समय फ़ायदा होता हुआ नजर आ रहा है। आप कोई फ्लैट खरीदना इस समय चाह रहे हैं, आप कोई नई गाड़ी इस समय खरीदना चाह रहे हैं, इस समय आपके घर पे आपका रेनोवेशन पे कोई खर्चा हो सकता है। पिता का स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहने वाला है। आपकी जो एजुकेशन है, जो आपकी पढ़ाई है, उसका आपको पूर्ण रूप से इस समय साथ मिलेगा। नौकरी में आपको उन्नति तरक्की यहाँ पर दिखाई दे रही है और विशेष तौर पर व्यापार के लिए ये महीना कुंभ राशि वालों के लिए बहुत अच्छी खुशखबरी लेकर के आएगा। अंतिम राशि मीन राशि की ओर बढ़ेंगे तो मीन राशि वालों के लिए शुक्र की जो परिस्थिति है आपके छठे स्थान में हो रही है, जो कि अपने नक्षत्र को यहाँ पर ये भोगने वाले हैं। और शुक्र आपके लिए अष्टम स्थान का स्वामी होता है, मार्केश की तरह एक तरह से एक्ट करता है और दूसरे भाव, तीसरे भाव का स्वामी बनता है। ये आपके लिए पूर्ण रूप से विपरीत राजयोग है। अब विपरीत राजयोग में सबसे पहले तो कहीं किसी का मृत्यु के पश्चात या किसी की लेगेसी का उत्तराधिकारी बन करके जो पैसा कई बार मिल जाता है वो आपको यहाँ पर प्राप्त होता हुआ नजर आएगा। दूसरी परिस्थिति, आपका जो पिता है, माता पिता है, उनकी तरफ से कोई पैसा मिल जाए, ससुराल की तरफ से कोई पैसा मिल जाए, ये परिस्थिति यहाँ पे दिखाई दे रही है। इंश्योरेंस सेक्टर से कोई पैसा आपको मिल जाए, यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है। और कोर्ट कचहरी मुकदमा, लिटिगेशंस, इस पर आप विजय प्राप्त करें और अपने शत्रुओं से भी पैसा निकाल लें, ये परिस्थिति यहाँ पर बनी हुई है। छोटे भाई बहनों के स्वास्थ्य की थोड़ी बहुत चिंताएं वर्तमान में आपको सता सकती हैं, परंतु आपके पड़ोसियों के साथ आप उनके नुकसान से कुछ वहाँ पर उनका नुकसान होगा, जिसकी वजह से फिर आपको लाभ की परिस्थितियाँ बन जाए। मीन राशि वालों के लिए तो ये दिखाई दे रहा है। यात्राओं का आपको पूर्ण रूप से योग यहाँ पर दिखाई दे रहा है। सर्विस सेक्टर में जो जिस जॉब में आप करते हैं वहाँ वातावरण या माहौल बहुत अच्छा रहने वाला है। आपको भी वहाँ पर कोई प्रेम हो जाए या प्रेम प्रसंग चल पड़े, इस प्रकार से दिखाई दे रहा है। और कुल मिलाकर की जो वर्क प्लेस है उसमें बहुत अच्छी परिस्थिति रहने वाली है। आप परिवर्तन करना चाह रहे हैं तो 11 अगस्त से लेकर के 20 अगस्त तक अपने जॉब में आप परिवर्तन कर सकते हैं। बहुत अच्छा आपको ये समय रहने वाला और इस समय को आप याद करेंगे। तीन राशियों की मैंने चर्चा की है, मेष राशि और Singh Rashi और धनु राशि। जब भी यहाँ पर शुक्र महाराज गोचर करेंगे तो ये बहुत अच्छे परिणाम लेकर के आते हैं। इसीलिए वर्तमान में अगर हम मुंडेन एस्ट्रोलॉजी की तरफ देखें तो जो ऑटो सेक्टर होगा, जो गाड़ियों का काम करते हैं, डेकोरेशन लाइट्स का काम करते हैं, फैशन गारमेंट्स है, फैशन इंडस्ट्रीज़ है, मॉडलिंग है, फिल्म एक्टिंग है, जो इस प्रकार का जो जिसमें नृत्य का बात होती है, कला की बात होती है, इन सब इन सब्जेक्ट से जुड़े हुए या इन चीज़ों से जुड़े हुए सभी लोगों को वर्तमान में बहुत उत्तम लाभ प्राप्त होता हुआ नजर आएगा। तो ये था शुक्र का Singh Rashi में गोचर, उस पर एक वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। Thanks for watching the video.